नमस्कार, मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज की कहानी का शीर्षक है कान के बुंदे जिसे लिखा है सुभध्रा कुमारी चौहान ने कहानी शुरू करने से पहले आप सभी से मेरा एक अनुरोध है कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर हिट कर दें ताकि अगली कहानी की नोटिफिकेशन आप सभी को समय पर मिल जाए तो आईए कहानी शुरू करते हैं दीमत पर विचार करने का समय न था अतयवे सिटी कोथबाल से मिलकर जिससे उनकी बड़ी घनिष्टता थी हीरलाल को अपनी जमानत पर छुडा रही बुंदों के साथ ही नौ रुपे देकर वकील सहाब ने हीरलाल को कचहरी भेजा और स्वैम भी कचहरी गई किन्तु दिन भर उनके मस्तिश्क में यह बात फिरती रही कि दो हजार रुपे की कीमत के बुंदे आखिर इसकी इस्त्री के पास कहां से आए इन बुंदों के साथ कौन सा कैसा रह से छिपा रहा है वकील सहाब एक बार जानने के लिए उतकंठित से हो उठे हिरासत से बाहर आते ही हीरलाले जुक कर वकील सहाब के पैर छुलिये अभी तक वकील सहाब को केवल अपनी नौकरी के ही कारण न छोड़ सकता था कि तो आज ये तो वे उनका भक्त भी हो गया और उसने मन ही मन निश्चे किया कि चाहे इनके साथ रहकर मुझे अनेक विपत्तियां ही क्यों न उठानी पड़े परंतु अब इस देवता आगमी का साथ आजन न छोड़ूगा शाम को भुंदों को लिये हुए वे वकील सहाब के एहसान भार से दबा हुआ घर लोटा जेब से भुंदे निकाल कर पत्नी के सामने रख दिये कमला ने उठाहब पूर्वब पूछा क्यों क्या पसंद नहीं आए पीरलाल बोला वाह पसंद क्यों नहीं आए इतने अच्छे बुंदे और पसंद नहीं आते बनने को भी दे दिये गए कमला बोली बुंदे बनने को दे दिये पर मैं तो यह कहना भूल ही गई थी यह यहां के नहीं मद्रास के बने हैं जब मैं बहुत छोटी थी तब हम लोग बाबु जी के साथ मद्रास गए थे वही मा के लिए बाबु जी ने इसे खरीदा था कीरलाल बोला शायद यही बात हुई होगी जब सुनारों ने बनाने से इंकार कर दिया होगा तभी वकील सहब ने लोटाया होगा कीरलाल ने बुंदों की कीमत के अपने पक्रे जाने के बारे में और वकील सहब ने उसे किस तरह छुड़ाया इसकी बाबत अपनी इस्त्री से कुछ भी ना कहा शहर में प्लेग का प्रकोप हुआ सब लोग शहर छोड़ छोड़ कर बाहर जोंपड़े बना कर या बंगलों पर रहने के लिए निकल आई वकील सहब ने अपने बंगले में नौकरों की एक कोठरी में हीरा लाल को रहने की जगह दे दी एक ही आहाते में रहते हुए संभवता दो तीम महीने बीद गए किन्तों वकील सहब की पतनी हीरा देवी और कमला देवी में किसी प्रकार की जान पहचान नहों सकी कीरा देवी ने उच्च कोटी की शिक्षा पाई थी वैं संस्कृत में कावेतीर्थ और अंग्रेजी में बीये थी साधारन सुन्दर थी पर सभाव जरा रुखा था वैं मौके मौके पर ही हस्ती थी साधारन लोगों से वैं बातचीत भी कुछ कम करती थी उन्हें अपने धन, विद्या और एक प्रतिष्चित परिवार की कन्या होने का गर्व था अपने आशित एक मौन्शी की इस्त्री से बात चीत करने में वैं समय का दुरुपयोग समझती थी इसलिए उन्होंने कमला को कभी न बुलवाया इधर कमला इसके बिल्कुल प्रतिकूल थी वैं अनिन्दे सुन्दरी थी खूब गोरा रंग, आकर्शर आखे, पतले-पतले लाल होंट चिन पर सदाहसी खेलती रहती वैं बड़ी नम्र और मिलनसार थी पढ़े लिखी बहुत साधारन थी हिंदी की पुस्तकों के अतरे चिठी पत्री लिख पढ़ देती थी अंग्रेजी के कोई-कोई अक्षर पहिचान लेती थी फिर भी उसे वेभार ग्यान था ग्रहकारी में कुशल थी साधारन से साधारन कपड़ों को भी धंग से पहनना जानती थी साधान कपड़ों को ही वै इस जंग से पहनती थी कि वै उसके शरीर पर मूल लिवान जान पड़ते 20 साल की उमर होने पर भी 14 साल की किशोरी जान पड़ती उसके सभाव में एक प्रकार की लापरवाही और अल्हण बन था जो इस बात का साक्षी था कि इसने भी अपने जीवन में कभी अच्छे दिन देखे थे जिस दिन से कमला को मालूम हुआ कि हीरा देवी ने उसके एर रिंग मगवाए और पसंद किये हैं उनसे मिलने के लिए कमला की उत्सुपता और भी बढ़ गई एक दिन दो पहर को वे हीरा देवी से मिलने गई जिसकी सूचना हीरा लाल ने अपनी मालकित को पहले ही दे रखी थी बरामदे में एक चटाई पड़ी थी हीरा उसी पर बैठ गई साधार आव भगत के बाद हीरा देवी पास पड़ी हुई कुर्सी पर बैठ कर के आने से उन्हें किसी तरह की प्रसनिता हुई प्रत्यत उन्होंने यही प्रकट किया कि उसके आने से उनके काम में कुछ विग नहीं पड़ा है उनके मूँ के भाव से कुछ ऐसा प्रकट हो रहा था जैसे उन्हें कमला के रूप और लावने से इर्शा हो रही हो कमला एक साधारम जामदाने की कड़ियोई गुलाबी रंग की साड़ी और वैसा ही बलाउस पहने थी हाथों में तीन-तीन कांच की चूड़ियां और कानों में वही हीरे के एरिंग चमक रहे थे वै इस आशा में थी कि हीरा देवी यदि कुछ भी उसके बुंदों के विशय में पूछेंगी तो वै बातों ही बातों ने उन्हें बतला देगी कि यद्य पर इस समय दिनों के फेर से वै उनके मुन्शी की इस्त्री है कि तो वै भी किसी समय बड़े घर की लड़की थी और उसने भी अच्छे दिन देखे हैं उसके पास एक नहीं अनेक जेवर थे इन बुंदों की तरह कि तो हीरा देवी ने उसके साथ बात चीद करने में जो उदासी इंता दिखलाई उससे कमला के आत्मसमान को धक्का लगा वह यहां आके पश्ता रही थी वह उठकर घर जाने की आग्या लेने ही वाली थी कि इसी समय हीरा देवी किसी कारिवश कुछ देर के लिए बीतर चली गई कमला को रुख जाना पड़ा तो वहीं चटाई पर बैठी उसी मासिक पत्रिका के पन्ने उलटने लगी ठीक इसी समय वकील सहाब ने घर में प्रवेश किया कमला वकील सहाब को पहचानती थी किन्तु वकील सहाब उसे न जानते थे कमला उठकर खड़ी हो गई वह कहीं चिप जाने का इस्थान ढूनने लगी इधर वकील सहाब को एक सभ्रांत महिला को इस तरह बरामदेवी चटाई पर बिटलाना कुछ अपमान जनक मालूम हुआ पहले तो वह उल्टे पाउं बाहर लोड़ जाने वाले थे पर अंतुन नजाने क्या सोचकर उन्होंने कमला को संभोधिन करके कहा आप यहां बाहर क्यों बैठी हैं आईए ब्रॉइंग रूम में बैठी है मैं उन्हें बुला लेता हूँ कमला कुछ न बोली चितर चाया की तरह वकील सहाब के पीछे पीछे जाकर ड्रॉइंग रूम में बैठ गई सच बात तो यह थी कि हीरा देवी की तरफ से इतना निरादर और वकील सहाब के द्वारा इतना आदर तोनों के विवहार में इतना अंतर देख कमला कुछ विस्मिन सी हो गई वकील सहाब ने अंदर जाकर पत्नी से कहा और फिर बाहर आकर बैठ गई हीरा देवी ने समझा कि कोई और मिलने आया है इसलिए वह अपने कपड़े बदलने लगी कपड़े बदलकर रसो यह को चाय तयार करने के लिए कहकर वह ड्रॉइंग रूम में आई किन्तु वहां किसी और को नहीं कमला को ही पती के साथ खुले मूं मक्मली कोच पर बैठे देखकर किरा देवी के शरीर में आगसी लग गई वह कुछ बोली नहीं रूखे भाव से आकर वहीं दूसरी कोच पर बैठ गई उनके आते ही कमला उठकर खड़ी हो गई और उनकी ओर लक्ष करके कहा अब आग्या दीजिये मैं घर जाऊं किरा देवी के कुछ बोलने से पहले ही वकील सहाब बोल उठे बैठिये चाय तयार हो गई है चाय लेकर जाईए एक तीवर दृष्टी से पती की ओर देखकर किरा देवी ने कमला से कहा हाँ चाय पीके ही जाना तयार तो हो गई है पर कमला रुकी नहीं कमला की सुन्दर्ता की चाप वकील सहाब के हिदय पर प्रथम दृष्टी में पड़ गई इसलिए वे सब की नजर बचा कर कभी कभी कमला के भुकी ओर देख लिया करते थे किसी बुरे भाव से नहीं वे सुन्दर्यो पासक थे प्रत्येक सुन्दर्वस्तू को देखना उनकी दृष्टी में आवश्यक था शिष्टाचार के तौर पर कमला के जाते समय हीरा देवी ने उसे कभी कभी आते रहने के लिए कहा कमला इस करपा के लिए उन्हें धन्यवाद देखकर अपने घर गई कमला के जाते ही पत्नी पर तिरसकार सुचक दृष्टी डाल कर वकील साहब ने पूछा यह कौन थी? वहाँ चटाई राल कर बिठा दिया इतना बड़ा ड्रॉइंग रूम किसलिए है? कीरा देवी भी उसी भाव से तीव रिसुर में बोली तो तुम क्या चाहते हो कि मैं नौकरों चौकरों को भी अपने साथ ही कुर्सी पर बिठाया करूं? यह तो तुभी से होगा मैंने तो यह नहीं सीखा फिर भी अब बाद विवाद करने से क्या ताथ परे है? जब तुमने उसे बुला कर अपने पास कुर्सी पर बिठा ही लिया था वकील सहाब ने उत्तुक्ता से पूछा नौकर चाकर? नौकर चाकर से तुम्हारा क्या ताथ परे? हीरा देवी ने रुखाई से कहा मैं मुंशी की ही तो इस्त्री थी ना? नौकर चाकर नहीं तो क्या मेरी हमजोली है? वकील सहाब कुछ नमर होकर बोले मुंशी की ही इस्त्री सही हीरा लाल मेरा मुंशी है उसकी इस्त्री तो नहीं है उसके साथ तुम्हें नौकरों का सबरताव कदा भी न करना चाहिए जो सम्मान करना जानता है तो सम्मान पाता भी है फिर गरीबों का सम्मान तो धनिकों से अधिक करना चाहिए यदि तुम उससे अपने साथ पहले से ही ड्राइंग रूम में लेकर बैठती तो तुम्हारे सम्मान में कुछ भी अंतर ना आता किन्तु वह तुम्हारे विश्या में केवल उचे विचार लेकर ही जाती हीरा देवी अब जुझरा उठी क्यों तंकी एडालते हो मुझे नहीं बन पड़ा तुमने तो कर ही दिया फिर अब अफसोस किस बात का है और इतने पर भी संतोज ना हो तो जाके उसके आंसु पोचाओ मुझे कोई शिकायत न होगी कहकर हीरा देवी दूसरे कमरे में चली गई मेज पर चाय ठंडी हो रही है उस तरफ ना वकील सहाब का ध्यान था ना हीरा देवी का हीरा देवी के जाते ही वकील सहाब ठके हुए से एक कोच पर लेट गई बात बात पर भे अपनी पत्नी के वाद दिवाद और तर्क से ठक गए थे विवास से पहले जब उन्हें मालुम हुआ कि उनकी भावी पत्नी ग्रेजुएट है संस्कृत में कावी तीर्थ है तो उन्हें ना जाने कितनी प्रसनता हुई थी अपने कलपना जगत में उन्होंने अपने एक छोटे से सोनी के संसार को देखा जिसमें पती-पत्नी दोनों सु संस्कृत उचे विचारवाले शान्ति प्रिया और सरल है जिनके सहयोग से ग्रहस्ति नंदन्मन हो जाती है इसी सुर्षवपन को देखते-देखते वेवहा के बंधन में बंद गए और उन्होंने अपने भागी की सरहाना की मित्रोंने बधाई के पुल बांध दिये नवधू अधिक सुन्दरी न थी पर सुशिक्षिता थी इसका वकील सहाब को गर्व था किन्तु आज उनका गर्व धूल हो चुका था रह रहा के उन्हें ऐसा जान पड़ता था जैसे उन्होंने कोई बहुत बड़ी भूल कर डाली है जिसका कोई प्रतिकार नहीं पत्नी के उद्दन्द सुभाव से वे बहुत असंतुष्ष थे हीरा देवी में उन्हें इस्त्रियोचित गुर्ण धूने न मिलते थे पत्नी से अधिक संकोच और शील की मात्रा उनके ही सुभाव में थी जिसके कारण है पत्नी से कभी कुछ कह सुनना सकते थे और कहते भी तो कैसे हीरा देवी आखिर उनसे किस बात में कम थी वे वकील थे हीरा देवी भी कुछ दिनों तक पत्ना के गर्ल्स स्कूल में प्रिंसिपल रह चुकी थी वकील सहाब बी ए एलल भी थे तो हीरा देवी बी ए बीटी थी विद्यार डिग्री या रुपय कमाने की कला वकील सहाब से हीरा देवी किसी बात में तिलभर कम न थी फिर उनसे वे किस बात में दब्तिन और दब्ति भी कैसे उन्होंने इस्त्रियों के समान अधिकार पर बड़े बड़े लेक लिखे थे और तर्क शास्त्र के द्वारा है सिद्ध कर दिया था कि इस्त्री और पुरुष का प्रतियक बात में समान अधिकार है किन्तों वकील सहब से कोई पूछता इस समान अधिकार का परिणाम उनके हाख में कैसा सिद्ध हुआ पर तो जानते ही ना थे कि ग्रहस्ति सुख कैसा होता है पर तरस रहे थे हीरा देवी उनके लिए एक मित्र की तरह थी पाकी घर का सारा काम तो नौकर करते थे हीरा देवी भी ग्रेजुएट थी वे इन चोटी-चोटी बाक्तों में अपने अमूले समय को नश्क न कर सकती थी और न कभी वकील सहब की ही इम्मत पड़ती कि उनसे किसी काम के लिए कहते सौ की जगह दो सो खर्च होता कि तो फिर भी एक दिन भी उन्हें अच्छा भोजन न मिलता पैसे तो सामने ठाली में कई चीज़े होती पर सब बेस्वाद, नीरस, जैसे तैसे पेट भरते थे हीरा देवी पहले ही बार गर्भवती हुई थी प्रसव के लिए उन्होंने अपनी माता के पास जाना उचित समझा वकील सहब ने इसे ज्यादा ठीक समझा क्योंकि यहां उनके घर पर कोई दूसरी इस्त्री थी ही नहीं अतयव गर्भ के छटे मास में ही हीरा देवी अपनी मा के घर चली गई एक दिन कचहरी से लौट कर वकील सहब चाय के लिए बैठे ही थे कि हीरा लाल एक थाली में कुछ मिठाईया जो एक सुन्दर बेल भूटेदार रुमाल से धकी थीन लेकर आया बोला घर में बनाया था तो मैंने कहा थोड़ा सा आप के लिए भी ले जलू बहुजी तो है नहीं अब आपके लिए कौन बनाता होगा वकील सहाब ने मन ही मन सोचा ये थी ही तो कब बना के खिला देती थी प्रकट में बोले क्यों तकलीफ की हीरा लाल महराज तो बना ही दिया करता है जो कुछ मैं चाहता हूँ हीरा लाल ने धीरे से थाली को मेज पर रखकर रुमाल हटा लिया फिर बोला वकील सहाब ये पकौडिया खाई है अभी बन रही है बिल्कुल गरम है और चाय के साथ आपको अच्छी भी लगेंगी वकील सहाब पकौडियों के शौकीन थे तश्टरी की सब पकौडि साफ कर गए हीरा लाल शर्माया शाय दह बहुत कम लाया था खाने के बाद बोले दरसल हीरलाल बहुत अच्छी पकोड़ियां बनी है बाकी मिठाईयां भी बहुत अच्छी है क्या तुम्हारे घर की बनी है हीरलाल प्रसन होके बोला हाँ सरकार हम लोग तो बाजार की मिठाई खाते ही नहीं वेतों सब अपने हाध से बना लेती हैं, सस्ती की सस्ती पढ़ती हैं, और बाजार से अच्छी भी रहती हैं। वकील صاحب बोले, मालूम होता है भोजन मनाने में बड़ी चतुर हैं, पर वेतों मि्र्जापूर तरफ की हैं। देहात की लड़कियों को तो मैंने भोजन की कला में निपुर कहीं नहीं देखा। हीरालाल बोला, दिनों का ही फेर समझिये वकील सहाब, वैं मुन्शित नवल किशोर राई की लड़की हैं। एक ही रात डाकून ऐसा जबरदस्त डाका डाला कि इनका सब कुछ लूट ले गए। इन्हें अपनी मा के साथ जाफर मामा के घर मिर्जापुर में रहना पड़ा। ते हाथ में रही तो क्या हुआ। इनकी मा बहुत जदुर थी, उन्होंने ही इन्हें सब कुछ सिखाया। उन कान के बुंदों के अतरेक्त, मोतियों का एक चंदरहार भी उनके पास है। वकील सहाब मैं क्या बताऊं, उसके हाथ में कैसे जादूं है। मामूली दाल भाद बनाती है, पर इतना स्वादिष्ट की क्या बताऊं। वकील सहाब आश्चर से बोले, अच्छा, यह मुंशी नबलकिशोर राय की कन्या है। वह तो इलहबाद के बड़े भारी वकीलों में से थे। तभी यह इतनी चतुर है। हीरालाल ने प्रसनता का भाव जाहिर करते हुए कहा, वकील सहाब गुस्ताखी माफो, एक अर्ज करता हूँ, आप कल सवेरे मेरे जोपड़े में ही भोजन कीजिए, हम घरीबों के भोजन का स्वाद भी लीजिए। वकील सहाब को अपने मुंशी के यहां भोजन करना जरा उचित न वालूम हुआ, बोले, क्यों तकलीफ करते हो हीरालाल, यह जो इतनी चीज़े लाए हो, यही मेरे कल तक के लिए काफी हैं, फिर क्यों तकलीफ करते हो। हीरालाल बोला, इसमें तकलीफ की क्या बात है वकील सहाब, उसका सभाव ही ऐसा है, कि अगर दस खाने वाले आ जाएं, तो उसे दूनी खुशी होती है, सुस्ती तो उसमें नाम की नहीं है, और खाने वालों को खिला पिला के चाहे उसके खाने के लिए एक और भी न बचे उसे बड़ा संतोष होता है, वकील सहाब बोले, अच्छा, भोजन तो तुमारे घर का मैं स्वीकार कर लेता हूँ, पर मैं वहाँ खाने ना जाओंगा, तुम खाना यहीं ला देना, इरालाल खुशी खुशी अपने घर चला गया, वकील सहाब कपड़े पहन के क्लब गए कलब से उस दिन वकील सहाब जल्दी ही लोटाए, उनका जी वहाँ भी न लगा, एक अजीब तरह की परिशानी उन्हें तंग किये डालती थी, भोजन के लिए महराज पूशने आया, कई बार पूशने पर जैसे सोते सोते चौक कर उन्होंने जवाब दिया, नहीं, महराज इस नहीं का अर्थ कुछ भी लगा न सका, दुबारा फिर पूशा, सहाब भोजन लाउं क्या, वकील सहाब जल्ला उठे, बोले, अभी कहा था ना मतलाओ, क्या एक बार के कहने से समझ नहीं सकते, महराज चुक्चाप चला गया, उस दिन किसी की भी हिम्मत वकील सहाब से बोलने की न हो सकी, किन्तु नौ बजे रात को फिर हीरलाल दर्वाजा खट-कटाता हुआ कहुचा, वकील सहाब इतने रात को उसके आने का कारण समझ गए, फिर भे और दिनों की तरह बे उसे जड़क न सके, बलकि आदर के साथ बैठाया और नमृता से बोले, क्या है हीर हीरलाल, मालुम होता है कि आज पीने के लिए नहीं है कुछ, हीरलाल हस पड़ा, सरकार जब तक आपके पास हूं, मुझे क्या तकलीफ हो सकती है, जब मेरे पास ना रहेगा, आपके पास आऊंगा, अच्छा, यह बात है, कहते हुए वकील सहाब ने दो रुपे जेब से न लिया करता था, किन्तों घंटों माथा पच्ची के बाद, वकील सहाब के इतना शीगर रुपे निकाल कर देने का अर्थ उसने लगाया, उस दिन की अत्यधिक आमदनी, रुपे उठाते उठाते बोला, मालूम होता है आज खूब आमदनी हुई है, वकील सहाब रुपे हो तो दो-तीन और दे दोना, घर में खर्च के लिए बिल्कुल नहीं है, वकील सहाब बोले, अच्छा, तुम्हे दो दे दिये, तो तुम लालश में पड़ गई, हीरा लाल नम्रता से बोला, नहीं, वकील सहाब घर में तंगी न होती, तो मैं कभी न मांगता, आप तो मुझ जानते हैं, बस मुझे पीने भर को मिल जाए, फिर मुझे कुछ न चाहिए, आज तो उसने कहा कि रुपिया चाहिए, इसलिए आप से कहा, नहीं तो क्या कभी कहता, आज की वकील सहाब की आमदनी कुछ पांच रुपे ही थी, उन्होंने बाकी के तीन रुपे निकाल कर ही हीरलाल के हवाले कर दिये, देते देते उन्होंने ताकीद कर दी कि देखो सब के सब मत पी जाना, घर में खर्च के लिए दे देना, हीरलाल बोला, नहीं वकील सहाब क्या पागल हूँ, मैं पहले घर में देकर फिर पीने जाओंगा, हीरलाल चला गया, वकील सहाब फिर पल ग्रहस्त जीवन कितना आकरशक है वै है मामुली मुन्शी इस्त्री साधारन पढ़ी लिखी ग्रामीर बालिका है फिर भी ग्रहस्ती को स्वर्ग बना रखा है इत मैं हूँ शेहर के बड़े वकीलों में पांच साथ सो मासिक तो कमा ही लेता हूँ बंगला है, मोटर है, सुन्दर बगीचा है इस्त्री संस्कृत और अंग्रेजी में ग्रेजुएट लोग तो यही समझते होंगे कि मैं कितना सुखी हूँ मित्र लोग आकर मेरी किस्मत की सरहना कर जाते हैं कि तुम मेरी किस्मत कैसी है मेरे सिवाय और कौन जान सकता है बिना सुशील पत्नी के सब सुख होते हुए भी मनुश्य सुखी नहीं रह सकता सच्चे ग्रेज्टी के सुख के सामने सारे संसारिक सुख यह हैं वह ग्रेज्ट सुख मेरी किस्मत में है ही नहीं काश मैं किसी भी मामूली पढ़ी लिखी इस्त्री से ही विवा करता और वैं सुशील होती तो जीवन कितना सुखी न होता यदि सुशीला ना भी होती तो कम से कम बात बात में उसका तर्क शास्त्र तो ना चलता हर बात में वैं अपने विद्वता की छाथ तो न जमाने लग फिर मुझे उनके सामने लज्जित होना पड़े इसी प्रकार जितना ही मैं उससे दबता हूँ भे मुझे दबाती जाती है मैं इस्त्री को समान अधिकार देने का विरोधी नहीं हूँ किन्तु वे इतना समझती कहा है मैं अधिकार पाते ही उसका दुरुपयोग करने लगती है इस्त्रियों के लिए कुमलता, लज्जाशीलता और नम्रता बहुत आवश्यक है पर यह बाते हीरा में कहां है किन्तु इसमें हीरा का दोश, दोश तो उसकी शिच्छा का है फिर मैं शिच्छा को भी दोश कैसे दूँ उसी की छोटी बहन मेरा भी तो एमे में पढ़ रही है इतनी सुशील लज्जाशील है कि सीधी तरह आँख उठा कर बात नहीं कर सकती कुछ नहीं सब मेरी किस्मत का दोश है मेरी किस्मत में ग्रहस्त सुख नहीं था पहले ही दिन पहली दृष्टी में कमला के रूप पर मुख्ध हो गए थे आज वह उसके गुणों की भुरी भुरी प्रशंसा कर रहे थे किन्तु इतना वह जानते थे कि जीवन में अनेक बार ऐसे अफसर आते हैं जब इंद्रिय मनुष्य को अपना दाज बना लेती है जानता हूँ अभी मनुष्य अंजान बन जाता है समझधार भी ना समझ हो जाता है इसलिए वह कमला के रूप और गुणों पर मुख्ध होते हुए भी उससे दूर दूर रहना चाहते थे वे उस पवित्र फूल को जिसका सौरव उने बहुत प्रिय था चूकर अपवित्र ना करना चाहते थे इसलिए वह पास भी आने से डरते थे संभव है पास पहुचकर वे उसे चूलेने के लोग को संबरन ना कर सके तो फिर उसका परिणाम क्या होगा उसके भयंकर दुष परिणाम का काला चित्र वकील साथ की आँखों के सामने खिंच गया वे घबरा कर उठे पास ही मेज पर रखा हुआ हीरा का चित्र उठा कर देखने लगे किन्तु उस चित्र में कई बार देखने पर भी उन्हें कमला ही दिखी वे घबरा कर इधर उधर करवटे बदलते रहे अंत में यह निश्चे करके कि मैं सवेरे हीरा लाल के यह भोजन के लिए अस्विकृती भेज दूँगा नजाने कब उन्हें नीद आ गई सवेरे जब वकील साहब सो कर उठे तो दिन चड़ाया था हीरा लाल अपने कई मोवकिलों के साथ वकील साहब की इंतजारी में बैठा था वकील साहब उठे कहां तो सोने से पहले उन्हें यह निश्चे किया था कि हीरा लाल के घर का भोज़क अस्विकार कर देंगे चाए पीते पीते महराज से बोले कि मैं आज यहां खाना ना खाऊंगा मेरे लिए ना बनाना और खाना बनाना ही किसके लिए था महराज को बिना मांगे ही चुटी मिली इधर भोजन के समय जब हीरा लाल वकील साहब से पूछने आया उन्होंने कहा चलो वहीं चलके खा लेता हूँ तुम भी घर रहोगे बार-बार दोडने से बचोगे हीरा लाल और चाहता ही क्या था वकील साहब को लेकर अपने घर पूँचा वकील साहब घर की सफाई देखकर दंग रह गए छोटे-छोटे दो कमरे कमला ने धंग से सजा रखे थे इतनी सफाई थी कि वह उनकी चतुराई से चकित हो गए उन्हें सौपन में भी यह आशा न थी कि उनके नौकरों के रहने की कोटरी नंदन कानन बन रही है जो घर कमला जी चतुर ग्रहनी के आलोक से आलोकित हो रहा हो उसकी दुल्ला नंदन कानन भी क्या करेगा वकील सहब दूसरी कोटरी में बैठे थे बीच के दर्वाजे पर एक फटी हुई साड़ी का ही सिला हुआ हलके हरे रंग का परदा पड़ा हुआ था परदे के पीछे से वकील सहब को बार बार कमला के पैरों की पाजेब की मदुर्ध्वनी सुन पड़ती थी जिस दिर रह रहके उनका मन चंचल हो जाता था जिन पैरों के पाजेब की मदुर्ध्वनी वकील सहब के हिरदय को दोलाय मान किये डालती थी उन पैरों को एक बार चूम लेने के लिए उनका मन आतुर हो उठा। हीरलाल ने आसन बिछा के पानी रखा। कमला थाली पर उसके लाई। आज उसने बहुत मामूली हलके नीले रंग की साड़ी पहिन रखी थी। नीले रंग में उसका रूप और भी निखर पड़ता था। खाना बहुत सादा था। दाल, चावल, रोटी और दो तरह की मामूली तरकारी थी। किन्तु सादा भोजन होने पर भी बहुत स्वादिष्ट और रूचिकर था। मिर्च मसाला बहुत कम था। फिर भी जाने क्या था कि वकील सहाब रोज से कहीं ज्यादा खा गई। खाते खाते बोले, हिरलाल मुझे खाना इसी प्रकार का अच्छा लगता है। किन्तु महराज तो जरूरत से ज्यादा मिर्च मसाला भर देता है। परिणाम यह होता है कि मैं कभी पेट भर भोजन नहीं कर पाता। तुम अपने इस्त्री से कहो कि वे महराज को भी खाना मनाना सिखा दे। कमला ने धीरे से कुछ कहा। हीरलाल हसता हुआ बोला, वकील सहाब वे कहती हैं कि आप यहीं क्यों न खा लिया करें। वकील सहाब हसकर बोले, सो यहां किस्मत में नहीं है, सबको थोड़े ही असा खाना नसीब होता है। कहते कहते सहाब चले गए, कचहरी की देरी हो रही थी। हीरलाल भी जल्दी जल्दी भोजन करके भागा। आज भेवी वकील सहाब की कार में ही बैठ कर कचहरी गया। प्रशंसा जूटी हो चाहे सच्ची, किन्तु है ऐसी चीज जिसे सुनकर प्रसंद हो जाना मनुश्य का सभाव है। अपनी प्रशंसा के इतने बंधते फुल सुनकर कमला फुल कितना हुई हो ऐसी बात नहीं। अब है दूने उत्सहा के साथ चीजे बनाती। और नित्ती ही कोई न कोई नई वस्तु बनाकर वकील सहाब के लिए भेज दी। उसके हिरदय में और कोई भाव न थे। किन्तु प्रशंसा पाने की लालता जरूर थी। वकील सहाब इसका दूसरा ही अर्थ लगाते। वे बार-बार सोचते कि जिस प्रकार मेरे हिरदय में उसके लिए प्रेम का सूत्रपात हुआ, उसी प्रकार कमला के हिरदय में भी त स्थान देकर पतितना होना चाहते थे, वे अपनी इंद्रियों का दमन करके अपनी सचरित्रता पर धबबा ना लगने देना चाहते थे, किन्तु होनी किसके टाले टली है, इस बार जब वे हीरलाल की तन्खवा देने लगे, तो 10 रुपे के स्थान पर 15 रुपे दिये और कहा हीरलाल मेरी आंदनी बढ़ गई है, इसलिए तुम्हारी तन्खवा भी बढ़ा दी है, इस महीने से तुम्हें 15 रुपे मिला करेंगे हीरलाल को मुझ मांगी मुराब मिली, खुशी खुशी घर आया, पत्नी के हाथ पर रुपे रखता हुआ बोला, कमला तुम सचमुच लक्षमी हो, जिस दिन से तुम आई हो, मुझे लाभ ही लाभ हुआ है वकील सहाब मुझसे कभी सीधे बात तक न किया करते थे, अब दोस्तों कासा बरताव करते हैं, कहां तो सदा निकाल देने की ही धमकी दिया करते थे, कहां इस महीने से 15 रुपे तंखा कर दी, अब तुम कहो, तुम लक्षमी हो या नहीं, तंखा बढ़ने की खुशी में मै उन्हें कल की दावत दे आता हूं, जरा इस बार गहरा माल दने, पांच रुपे उपर वाले खर्च कर दो, परमात्मा वहुद देगा, वकील सहाब दूसरे दिन हीरलाल के यहां खाने आये, आज कमला ने कई तरह की भोजन सामिकरी तैयार की थी, हीरलाल थाली परस्वा के वकील सहाब के सामने रखी रहा था कि बाहर से कुछ मुवकिलों ने आवाज दी, हीरलाल कमला से कहकर कि तुम वकील सहाब को खिला दो, मैं जरा मुवकिलों को सभाल लूँ, परना बहग जाएंगे, बाहर चला गया, सामने ही दूसरे वकील का घर था, उसे डर था कि कही दूसरे वकील के घर न चले जाएं, हीरलाल मुवकिल से बात चीद कर रहा था, कमला वकील सहाब को खाना खिला रही थी, बिल्कुल एकान और सामने वही वस्तु जिसके वे भक्त थे, वकील सहाब कुछ हत्प्रव और चंचल से हो गई, वे बोले, खाना इतना अच्छा ब के चहरे की लाली और आँखों की उनमतता साफ दिख रही थी, हाथ दुलाने के बाद कमला टौवल देने लगी, वकील सहाब टौवल लेकर कमला की ओर चुके, कमला हाँ हाँ क्या करते हैं आप कहकर पीछे सरकी, पीछे दीवार होने के कारण स्यादा ना हट सकी, वकील सहा आपने ज़्यादा जुक कर कमला के होटों पर अपने होटों को जड़ दिया, न चाहती हुई भी कमला इसका विरोध न कर सकी, कुछ चंग कमला के अध्रामृत का पान कर विना कुछ कहे ही वकील सहाब बाहर चले आई, वकील सहाब के बाहर आने के बाद हीरा लाल भी खान करती रही, उसे रह रहकर उनके साथ साथ अपने पतन का दुख हो रहा था, किन्तो उसने तो कभी सोचा भी ना था, कि यह मामला इस हद तक पहुंच चकता है, शाम हुई, आज वकील सहाब क्लब न जा सके, उनका चित उदास था, आज हीरा लाल को कोई आमदनी भी ना हु कर उसके हाथ में रख दिया, हीरालाल कलारी की तरफ भागा, वकील सहाब धीरे-धीरे हीरालाल के घर की ओर गई, जूतों की आवाज सुनकर, हीरालाल के धोके में कमला ने उठकर दर्वाजा खोल दिया, सामने वकील सहाब को खड़ा देख कर, वैं बहुत घबड़ाई, अब ना दर्वाजा बंद करते बंता था, ना खोलते। वक्कोष शांतर्व दर्वाजा पकड़े खड़ी रही, फिर बोली, क्या चाहिए आपको। वकील साब रुंदे हुए कंट से कमपित पर में बोले, तुमसे माफी मांगने आया हूं। कमला जरा भीतर बैठ जाने दो, फिर क्याता हूं। कमला दर्वाजे से सरग गई, वकील साब आकर भीतर पुर्सी पर बैठ गई, कहा, मुझे अपने कृत्ति पर बड़ा दुख है, कमला तुम मुझसे नाराज तु नहीं हो, कमला कातर स्वर में बोली, मैं नाराज हूं या खुश, अब पूछ कर क्या होगा, या तो आपको पहले ही पूछना चाहिए था, फिर भी मैं आप से पूछती हूं, आखिर हट से क्या लाभ है, मेरी और आपकी दोनों की जिन्दगी बरबाद हो जाएगी, वैसे आपको तो विशेश च्छतिना होगी, किन तु मैं कहीं क तुम क्षमा करो, तुम्हारी इच्छा के विरुद में तुम्हें कभी आत्मा लगाऊंगा, रही तुम्हारी जीवन बरबाद होने की बात, सो मैं तुम्हें विश्वास दिलाता हूं, कि मैं हीरा लाल को कभी किसी हालत में अलग ना करूँगा, और तुम्हारा जीवन मे मेरे जीतेजी कभी बरबाद नहीं हो सकता। कमला ने दीन भाव से पूछा, फिर भी यह कहां तक उचित है कि जो आदमी आपका विश्वास करें, उसी के साथ अविश्वास करें। कभी इन्हें जरा भी शक हुआ, तो मेरे और आपके विश्वास में क्या सोचेंगे। वकील सहाब बोले, कमला शक होने ही कैसे पाएगा। कहते हुए उठकर पास खड़ी हुई कमला का उन्होंने गाढ़ा आलिंगन कर लिया। और उसी शाम उनका पतम हो गया। इस बात से कमला को जो दुख हुआ था, भै तो था ही। वकील सहाब भी अपने कृति से पर नजाने कितने दिन और कितनी राते उन्होंने बेचानी से बिताईं। किन्तु कारे करम उनका जयोंका त्यूं चलता रहा। रोज शाम को हीरा लाल जब कलारी जाता, उसी समय वकील सहाब अपनी मधुशाला में पहुछते। यह करम महीनों चलता रहा। किन्तु हीरा कुछ भी न जान सका। धीरे धीरे कमला को गर्व के लक्षन प्रकट हुए। विवा को नौ साल हो चुके थे। इतने दिन बाद ही सही हीरलाल ने उम्मीद छोड़ सी ली थी। किन्तु अब जब उसे मालूम हुआ कि कमला गर्ववती है तो उसे बेहत खुशी हुई। उसने मन ही मन सोचा, मकील सहाब के यहां लड़का हुआ तो इधर भी ईश्वर ने भेज दिया। इसमें क्या रहसे है विचारा हीरलाल न जानता था। एक दिन हीरलाल भोजन कर चु चीधी सीधी सुनाई और रुपया चीन लिया। अब कलारे तक जाके हीरलाल करता तो क्या करता। लाचार घर की तरफ लौट पड़ा। घर आकर उसने अपने घर में वकील सहाब को बैठा पाया। अपने घर में वकील सहब को देखकर हीरालाल को और हीरालाल को अचानक उस समय पहुंचा देखकर वकील सहब code बहुत आश्चरे हुआ किन्तु वकील सहब चतुर थे बोले क्यों हीरालल हमेशा तो मुझे भोजन के लिए बुचा करते थे आज जब मुझे घर में ढंका खाना ना मिला तो पहले ही से खापी के बैठ गए हीरा लाल बोला अरे तो और बन जाएगा वकील सहाब उसने पत्नी को वकील सहाब के लिए कुछ बनाने का इशारा किया वकील सहाब रोखते हुए बोले नहीं नहीं आप क्यों तकलीप देते हो मैं जाता हूँ तुम लोगोंने खाया पिया ना होता तो मैं भी कुछ खा लेता फिर कुछ हसकर बोले और तुम्हारा क्या हाल है मालूम होता है आज चड़ाई नहीं गीरलाल के हुदय में कुछ आशा का संचार हुआ इस समय मदिरा से अधिक आकरशक कोई दूसरी चीज दुनिया में उसकी दृष्टी में न थी बोला चड़ाता कैसे वकील सहाब एक साला देनदार मिल गया रुपया ही छीन लिया फिर मैं कलारी तक नहीं गया जाके भी क्या करता वहाँ कहीं दूसरों को पीते देखकर और भी जी खराब होता आपके पास हों तो सरकार जिलालो नहीं तो बिना खुराक के मर जाओंगा जेब से पांच रुपय का नोट निकालते हुए वकील सहाब बोले मेरे पास चुट्टा रुपया नहीं है और तुम्हे रुपया देते डर लगता है नशे के जोंक जोंक में नजने कितने का पी जाओ कीरलाल बोला नहीं सरकार ऐसा भी कहीं हुआ है मैं तो उतना ही पीता हूँ मेरी तो खुराक ही उतनी है बस एक रुपया आठाना की हीरा लाल नोट लेके जाते जाते कमला से बोला वकील सहाब को कुछ बना के खिला देना जरूर वकील सहाब बोले पहले अपनी फिकर कर लो फिर हमारी बाद में करना हीरा लाल हस्ता हुआ चला गया हीरा लाल जब आंक से उजल हुआ तो कमला का आलिंगन करते हुए वकील सहाब बोले तुम इस शराबी की दास हो कमला ये थी बदलने का कानून होता तो मैं हीरा को दे के तुभे ले लेता हीरा हीरा लाल के साथ खुश रहती चाहे ना रहती पर हमारे सरीखा सुकी तो दुनिया में कहीं डूणने से भी न मिलता ना कमला कमला ने कुछ उत्तर न दिया विदाई की अंतिम छाप कमला के होटों पर लगा कर वकील सहाब अपने घर आई कमला को गर्ब का पाँचवा महीना चल रहा था हीरा लाल खोब पी के लोटा लोट कर साथे तीन रुपे कमला के सामने फेक दिये फिर वह खाट पर बेहोश हो कर गिर पड़ा आज उसने दूनी चढ़ा ली थी धीरे धीरे हीरा लाल को अपनी इस्त्री और वकील सहाब के चरित्र के विशय में कुछ-कुछ संदे होने लगा किन्तु कुछ भी कहने की हिमत न बढ़ती जब तक वह अपनी आख से कुछ देख न ले कैसे कहे लेकिन इस विचार मात्र से ही उसका है बड़ा विच्वित हुआ वै अब ज्यादा पीने लगा किन्तु इस पर भी उसे शांती न मिलती वै बड़ा व्यथित और घपराया सा रहता एक दिन वै कमला से बोला कमला जने क्यों मुझे तुमारा वकील सहाब के साथ इतना मिलना जुल्ला पसंद नहीं आता कमला ने कहा मैं तो उनके धर मिलने जाती नहीं तुम उन्हें मना कर दो मैं उनसे कभी न मिलूंगी हीरा लाल निरुत्तर हो गया वकील सहाब को रोकने का उसमें साहस न था उसने सोचा मकान ही बदलनू तो अच्छा रहेगा वैं मकान की तलाश में चला रुपया लेकर कलारी की तरफ जाने के इरादे से निकला किन्तु कुछ ही दूर जाने पर उसे कुछ मुखकिल मिल गए मैं उन्हें लेकर लौट पड़ा बंगले पर आने पर मालूम हुआ वकील सहाब कलब गए है मुखकिलों से बात चीत करके पाँच रुपय फीस की पेशगी लेकर हीरलाल उन्हें सवेरे आने की ताकीत कर अपने घर की तरफ चला फिर रबर्जोल जूते पहना था इसलिए जूतों की आवाज ना हुई बाहर बरामदे पर पहुँचकर उसने देखा कि सामने का दर्वाजा बंध है अंदर से वकील सहाब और कमला के हसने की आवाज आ रही थी मैं चुपचाप कुछ छन पर खड़ा रहा उसने सुना कमला कह रही थी लड़की हो या लड़का है तो तुम्हारा ही उसकी पूरी जिम्मेदारी तुम ही पर रहेगी मैं यह न देख सकूंगी कि तुम्हारा एक बच्चा मोटर पर बैठ कर स्कूल जाए और दूसरा पैर घसीटता हुआ जाए वकील साहब बोले पगली हुई हो तुम्हे भी मैं यहा न रहने दूंगा मैं तुमको लेके भाग जाऊंगा बकालत, मकान, बगीचा सब हीरा और हीरा लाल के लिए छोड़ जाऊंगा मेरे पास बस तुम रहो मैं दुनिया की सारी संपत्य को ठुकरा दूंगा मोटर मैं अपने बच्चे के लिए साथ रखूंगा कहीं भी रहूंगा, कमा खाऊंगा हो न तैयार इस बात के लिए कमला हस पड़ी इरा लाल अधिक न सुन सका संताप से वह पागल सा हो रहा था उसने जोर से एक ठोकर दर्वाजे पर लगा दी दर्वाजा अंदर से बंद था वहवा अक्षन भर भी ठहर न सका तेजी के साथ अहाते से बाहर निकल गया अंधकार में किधर अद्रिश्य हो गया कोई जान न सका इस घटना को हुए कई मास बीद गए अब कमला और वकील सहाब के संबंध की चर्चा घर-घर में थी संदेह तो लोग पहले से ही करते थे किन्तु हीरा लाल के इस प्रकार अचानक लापता हो जाने से संदेह करने में कोई संदेह का कारण न रह गया था एक सखी ने कुछ गोल माल करके हीरा देवी को भी लिखा यह भी लिखा कि वह फॉरण चली आवे इसके एक ही दिन पहले हीरा देवी को पती का पत्र मिला था जिसमें लिखा था कि यहां कई तरह की मौसमी बीमारिया फैली है ऐसे समय में तुम बच्चे को लेकर यहां मत आना मैं स्वैम तुम्हें लेने आऊगा अब हीरा देवी पती के असली मतलब को समझी उनके सिर्द से पैर तक आग लग गई उसी दिन रात की ट्रेन से वहरवाना हो गई उनके पहुँचने से 15 दिन पहले बंगले में ही एक कमरे में कमला को कन्या हुई थी हीरा देवी के इस प्रकार अचानक पहुँचने की वकील साहब को संभावना ना थी वैकिन करतवे विमूर से हो गए उनकी समझ ही में ना आया कि क्या करें पहुँचने के कुछ ही गंटे बाद हीरा देवी ने देखते देखते कमला को बच्ची समेथ बंगले से बाहर निकाल दिया बंगले से निकलते समय कमला वकील साहब के दफ्तर की तरफ मुझकर बोली मुझे उन कोटरी में से एक में रहने दो मैं इतना नन्ह सा बच्चा लेकर कहां जाओं फिर मुझसे चला भी तो नहीं जाता मैं अपनी बात पूरी भी न कर पाई थी कि अचानक हीरा देवी आ गए डाट के बोली सीधी निकल जाओ मेरी इक्चा के विरोध तुम इस आहाते में पैर भी नहीं रख सकती वकील सहाब बुद की नहीं पैठे रहे उनसे कुछ भी करते न बना उन्हीं की आँख के सामने जिसे उन्होंने इतना आश्वासन दे रखा था वही कमला गिरती पड़ती किसी प्रकार बंगले के बाहर चली गई किसी को उस पर दया ना आई किसी ने उसे शर्र न दी अपने पाप के फल को हिर्दर से लगाए संताप के आशू बहाती कमला निरुद्दे शिभाव से चली जा रही थी अभी आप सुन रहे थे श्रीमती सुभद्रा कुमारी चौहान की लिखी हुई कहानी मेरी याने अरचना की जुबानी आपको यह कहानी कैसी लगी क्रप्या कमेंट करके बताएं अच्छी लगी तो लाइक करें शेयर करें अगली कौन सी कहानी आप सुनना चाहते हैं यह भी बताएं आप से फिर मुलाकात होगी किसी नई कहानी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद